नमस्कार, मेरा नाम है अरविंद गुप्ता और मैं हूँ junior assistant district and session court में। मेरे साथ में है रामायण उपाध्याय और ये प्रोसेस सर्वर के पद पे कार्यरत हैं। इन्होंने अभी हाल ही में ग्रुप सी का और steno का एग्ज़ाम दिया है। allahabad_high_court Group C का और steno का एग्ज़ाम इन्होंने दिया है। तो पेपर तो हो चुके हैं आप लोगों के भी। अब सबसे बड़ी समस्या है जो बार बार मेरे कमेंट सेक्शन में आप लोग कमेंट कर रहे हैं कि सर एक्सपेक्टेड cutoff कितनी है, तो यही चीज़ इनसे डिस्कस करेंगे हम कि ग्रुप सी की और steno की cutoff कितनी जानी है, क्योंकि इन्होंने एग्ज़ाम दिया है तो एग्ज़ाम का एक्सपीरियंस है और मेरे पास ऑलरेडी मैं कार्यरत हूँ ग्रुप सी के पोस्ट, ग्रुप सी में जूनियर असिस्टेंट के पद पर कार्यरत हूँ, तो मुझे उसका एक्सपीरियंस है। तो यही सारी बातें इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आ, पूरा एनालिसिस के लिए इस वीडियो को पूरा देखना ज़रूरी है। तो आइए इनसे पूछते हैं सबसे पहले कि इनका एग्ज़ाम कैसा गया ग्रुप सी का।
एग्ज़ाम ठीक ही गया। अ, मतलब उतना अच्छा नहीं क्योंकि इंग्लिश टाइपिंग तो ठीक ठाक हो गई थी, मतलब पूरा हो गया था, लेकिन हिंदी की जो मेरी टाइपिंग थी उसमें आधे या एक लाइन कह सकते हैं आप करीब छूट गई थी मेरी।
अच्छा, अभी जैसे अ, लोगों की सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है क्योंकि मैक्सिमम लोगों के कुछ वर्ड्स या एक डेढ़ लाइन छूट गया है, तो इस पे इन लोगों की चिंता है कि सर कहीं फेल तो नहीं हो जाएँगे। ऑलरेडी मैं जबकि इस पे वीडियो बना चुका हूँ कि ऐसी कोई बात नहीं है, अगर आप लोगों के एक या डेढ़ लाइन छूट गए हैं तो फेल नहीं होंगे, नंबर आपको मिलना है। आप अगर नोटिफिकेशन को देखे होगे तो उसमें था कि मिनिमम दस नंबर लाना है पच्चीस में, एक एक सेक्शन में, तो नंबर ही कम होगा आपका, ये मत सोचिएगा कि फेल हो जाएँगे। टाइपिंग की बात कर रहा हूँ मैं, टाइपिंग में आप पास हो जाओगे, फाइनल में भले ही आपके नंबर कम होने की वजह से आउट हो सकते हो, लेकिन टाइपिंग में पास हो जाओगे आप, ठीक है। तो आपका सबसे पहले प्री में कितना नंबर था?
प्री में मेरे एट्टी मार्क्स थे।
किसमें, steno में या ग्रुप सी में?
steno में मेरे एट्टी टू हैं और एट्टी हैं मेरे ग्रुप सी में।
अच्छा, तो क्या लगता है कि cutoff ग्रुप सी का या बात करें हम steno की तो कितना जा सकता है?
अ, पिछले साल से अगर कंपेयर करेंगे तो जैसा कि पहला वाला पेपर था स्टेज वन, उससे थोड़ा सा पेपर पिछले साल कंपेयर में इस साल टफ था, तो इसलिए एक दो नंबर cutoff कम गई है steno में भी और यहाँ भी। steno में तो काफ़ी कम गई है, तो यहाँ लेकिन ज़्यादा कम नहीं गई। इस वजह से हम ये कह सकते हैं कि जितनी cutoff थी पिछले साल लगभग, यानी कि 126 अराउंड थी, तो उसके आसपास ही cutoff सी की रहने की उम्मीद है। और steno में मेरे हिसाब से पैंसठ के करीब लोग यहाँ पे मेरे साथ कई लोग साथी दिए भी थे, तो पैंसठ प्लस अराउंड नाइन्टी नंबर अगर स्टेज सेकंड में अगर जोड़ते हैं तो 155 नंबर जो है एक तरीके से सेफ़ है steno में।
हम्म, हम्म,
155 तक आप सेफ़ हैं।
हम्म।
जैसा कि आप ये स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे कि ये ग्रुप सी का पिछला वाला cutoff है 2019 में मतलब 2018 का जो नोटिफिकेशन था 2019 में एग्ज़ाम हुआ था, उसका cutoff ये स्क्रीन पे आप देख सकते हो कि जनरल का 126 है, ओबीसी का 119 है। तो हम कंपेयर कर रहे हैं इस बार से, तो पेपर पिछली बार की तुलना में इस बार टफ था। तो ये कहना कि cutoff इससे ज़्यादा जाएगा, ये तो मुझे नहीं लग रहा है कि सही होगा। तो cutoff आप मान के चलिए इसके बराबर या इससे कम ही जाना है, इससे ज़्यादा नहीं जाएगा। तो अगर आपके नंबर इतने बन रहे हैं तो आप मान के चलिए आप लोग सेफ़ हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कैटेगरी वाइज सारा cutoff है, तो आपकी ये भी दुविधा दूर हो गई, ठीक है। steno का आप देख सकते हैं स्क्रीन पे कि एक सौ बासठ गई गई थी cutoff उस टाइम जनरल की, तो इस बार उससे काफ़ी कम जाएगा। जैसा कि ये बता रहे हैं एक सौ पचास पचपन के आसपास ही जाना है cutoff. तो अगर इतने नंबर आपके आ रहे हैं तो आप सेफ़ हैं, ठीक है। दूसरी बात, आपको किस एग्ज़ाम में ज़्यादा दिक्कत आई, ग्रुप सी में या steno वाले में?
एक्चुअली दिक्कत तो ग्रुप सी में तो आनी नहीं थी, उसमें तो केवल टाइपिंग ही टाइपिंग था। steno के लिए मुझे शॉर्ट हैंड में थोड़ी सी दिक्कत आई, क्योंकि शॉर्ट हैंड मेरा उतना अच्छा था नहीं। तो मैं ऐसा सोचा था कि नहीं, मैं कुछ जो वर्ड्स नहीं आते हैं उन्हें मैं हिंदी में लिख सकता हूँ, लेकिन ऐसा वहाँ अलाउ नहीं था कि आप हिंदी या इंग्लिश कोई और लैंग्वेज आप यूज़ कर सको, केवल शॉर्ट हैंड में लिखना था। इस वजह से कह सकते हैं कि शॉर्ट हैंड अच्छा नहीं था मेरा, तो वो पेपर अच्छा नहीं हुआ है।
अच्छा, जैसे ये बता रहे हैं, इन्होंने सोचा कि मतलब इन्होंने तैयारी तो करी थी शॉर्ट हैंड की, जो भी जितना टाइम मिला उतना करने की कोशिश की है, लेकिन जैसा कि आप लोगों को पता है कि लंबा प्रोसेस होता है शॉर्ट हैंड सीखना, तो इनकी हो नहीं पाई थी। तो इन्होंने सोचा था कि एग्ज़ाम टाइम में जो भी वो लोग बोलेंगे उसको मैं हिंदी में या इंग्लिश में लिख लूँगा। आपकी हिंदी टाइपिंग थी या इंग्लिश टाइपिंग थी?
मेरी हिंदी शॉर्ट हैंड थी।
हाँ, तो हिंदी शॉर्ट हैंड ये सोचे हम हिंदी में लिख लेंगे और उसके बाद से जल्दी जल्दी लिख लेंगे और जितना वर्ड हो पाए वहाँ पे टाइपिंग में लिख कर लेंगे, जो भी नंबर मिल जाए। लेकिन ये बता रहे हैं कि वहाँ पे इनविजिलेटर ऐसा करने नहीं दे रहे थे। उन्होंने कहा कि आ, आ, आपको शॉर्ट हैंड में ही लिखना है, आप हिंदी में नहीं लिख सकते हैं, जिस लैंग्वेज मतलब शॉर्ट हैंड में ही आपको लिखना पड़ेगा। तो इस वजह से मैं कहूँगा कि आपका ख़राब ही गया।
हाँ, मतलब वो पेपर सही नहीं था मेरा।
हम्म।
सी में ही उम्मीद है मुझे, steno से लगभग उम्मीद नहीं है।
फिर भी steno में क्या लगता है कितना नंबर आ जाएगा आपका? क्योंकि टाइपिंग का तो आपका पचास तो फिक्स हो गया।
हाँ, टाइपिंग तो टाइपिंग तो पूरा था मेरा, पचास नंबर वो आ जाएँगे।
हाँ हाँ।
फिर भी मतलब steno में एक्चुअली ऑर्डर बन नहीं पाया कि क्योंकि अब सेंटेंस ऑर्डर वाइज लिखने होते हैं, पाँच मिनट की जो थी उसमें डिक्टेशन, तो वो पॉसिबल नहीं हो पाया।
हम्म।
तो इस वजह से मैं प्रेडिक्ट नहीं कर सकता कि कितना नंबर आएगा, कितना नंबर नहीं आएगा।
हम्म। तो मैं आपसे इतना कहना चाहूँगा कि cutoff के लिए अब आप परेशान मत होइए। और रही बात result date की, तो result आप मान के चलिए कि मई पंद्रह मई के आसपास या पंद्रह मई के बाद ही result आना है। तो अब जो है आप इन सब चक्करों को छोड़ के कि result कित कब तक आएगा और cutoff कितना जाएगा, इन सारी बातों को छोड़ के अगले जो भी आपने फॉर्म भर डाले हैं, जो भी फॉर्म भरे हैं आपने, उसके लिए आप तैयारी कीजिए।
जैसे कि S S C C G L दो हज़ार तेईस का भी नोटिफिकेशन आ चुका है तो मैं चाहूँगा कि अगर आप लोग तैयारी करते हैं, सिलेबस उसका आप देखिए, अगर बिल्कुल बिगिनर भी हैं आप एस एस सी के लिए तो भी आपको करना चाहिए, क्योंकि जो ग्रुप सी का एग्ज़ाम दे सकता है वो उसको भी कर सकता है।
हम्म बिल्कुल दे सकता है। एक्चुअली ग्रुप सी का इस बार जो लेवल था वो कहीं से सीजीएल के लेवल से कम, मतलब कम तो था लेकिन इतना भी कम नहीं था।
हाँ।
यानी कि अगर कोई तैयारी इसका cutoff क्लियर किया है तो इसका मतलब वो सीजीएल के लिए एलिजिबल है और अच्छे से दे सकता है अगर तैयारी करे तो, और क्वालिफाई भी कर सकता है और मेहनत करे तो।
हम्म। और सीजीएल जैसा आपको पता है कि प्री को क्वालिफाइंग कर दिया है तो उसमें भी प्रॉब्लम है नहीं, और सीजीएल में पोस्ट भी अच्छे अच्छे हैं, ठीक है। तो उसके लिए आप तैयारी करिए। बाकी अगर और कोई से भी फॉर्म आ रहा है तो उसको भरते रहिए। अब इस वैकेंसी को आप भूल जाइए, मतलब भूल नहीं जाइए, मतलब अब इस पे ज़्यादा सोचना डिस्कशन करना छोड़ दीजिए। अब आप अग, हाँ हाँ।
इसके cutoff के लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। cutoff जो है सो है, वो आनी ही है, और result जो आपने किया है मेहनत वो कहीं नहीं जाएगी।
हम्म। अभी एक कैंडिडेट का कमेंट आया था, वो कह रही थी कि sir please expected cut off बता दीजिए, मुझे रात में नींद नहीं आ रही है। तो यार ये मतलब इस कदर की क्या मतलब किसी भी एग्ज़ाम को लेकर के इतना ज़्यादा क्या सोचना है यार,
नहीं, मतलब इतना परेशान नहीं होना चाहिए आदमी को,
ये अलग लेवल है। मतलब कि रात में नींद नहीं आ रही है, इतना नहीं सोचना है। अगर आप एक ही वैकेंसी को लेकर इतना सोचोगे, अब ये बताओ इसमें कुछ नहीं किया जा सकता है। अब तो एग्ज़ाम भी हो गया, अब हमारे हाथ में कुछ नहीं है, अब बस फाइनल result आना है। तो जब जो चीज़ अपने हाथ में अब नहीं है उस पर सोचने विचारने का कोई मतलब नहीं है। नेक्स्ट जो भी वैकेंसी, जो भी फॉर्म आपने भर रखा है उसके लिए अब आप तैयारी कीजिए, इसका result आराम से आएगा मई तक मुझे लगता है, क्योंकि पिछले साल हम लोगों का जो है एग्ज़ाम, टाइपिंग एग्ज़ाम हुआ था दस मार्च को और फाइनल result आया था ग्यारह मई को, तो लगभग दो महीने का गैप था, ठीक है। तो अभी ये एग्ज़ाम हुआ है अट्ठाईस मार्च को, है ना, तो मान के चलिए आप फिर मई में ही पंद्रह बीस मई के बाद से ही आना है फाइनल result. तो अब इस चीज़ पे वीडियोस देखना और बार बार सर्च करना बिल्कुल छोड़ दीजिए।
वेस्ट ऑफ टाइम होगा वो।
हाँ, वो वेस्ट ऑफ टाइम होगा और टाइम की कीमत आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। तो मुझे लगता है कि इतनी जानकारी ठीक है और cutoff के लिए भी ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है।
बिल्कुल।
मैं पिछले से कंपेयर कर रहा हूँ कि भाई जितना गया था उससे ज़्यादा तो नहीं जाएगा, क्योंकि आप लेवल देख सकते हैं इसका, ठीक है। तो आप निश्चिंत रहिए, अब अगले एग्जाम की तैयारी कीजिए। बाकी अगर आपको S S C C G L से रिलेटेड कोई भी क्वेरीज हैं, कोई भी आपको डाउट है, तो उससे रिलेटेड आप मुझसे कमेंट कर सकते हैं या मुझे insta पे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। और मेरा इंस्टाग्राम चैनल है sarkaribabu211, उस पर आप डायरेक्ट मैसेज करके मुझे S S C C G L से रिलेटेड आप सारे डाउट अपने क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.